हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, आपका स्वागत है आपके परिवार Study Technique में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे काल। काल जिसको इंग्लिश में कहते हैं दोस्तों टेंस, हम उसको पढ़ेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि क्या होता है हमारा टेंस अर्थात काल। दोस्तों ये आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है। यहाँ से दोस्तों हर एक एग्जाम में यहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट आपका चैप्टर है। तो चलिए दोस्तों हम लोग शुरू करते हैं अपना वीडियो। तो देखिए, देखा जाए काल, तो काल अर्थात टेंस। तो टेंस किसे कहते हैं इसके बारे में अगर हम जानें तो नीचे एक छोटी सी परिभाषा अगर है हमारी, उसको अगर हम देखते हैं तो क्रिया के जिस रूप से कार्य संपन्न होने का समय अर्थात काल ज्ञात हो वह काल कहलाता है। अब ये आपको डेफिनेशन क्लियर नहीं समझ में आया होगा। अब देखिए यहाँ पर आपको लिखा है क्रिया के जिस रूप से कार्य के संपन्न होने का समय ज्ञात हो। जैसे एक उदाहरण हम देखते हैं कि राम विद्यालय जा रहा है। तो अब देखिए यहाँ पर इस वाक्य को आप पढ़ेंगे कि राम विद्यालय क्या कर रहा है, जा रहा है। तो जा रहा है मतलब जाने का काम कर रहा है। देखिए काम चल रहा होगा, तो यही हमारा होता है। यहाँ क्रिया का क्रिया का जो रूप लगा है वो दिखा रहा है कि वाक्य में क्या हो रहा है, काम चल रहा है। वाक्य में समय दिखा रहा है कि हमारा कोई काम है वो चल रहा है, मतलब कार्य हो रहा है। और यही जो हमको बताता है कार्य चल रहा है, कार्य हो चुका है, कार्य होने वाला है, इसी को हम दोस्तों कहते हैं काल। तो इसी को हम कहते हैं काल, जो हमको ये बताता है कि कार्य चल रहा है या हो गया है या होने वाला है। जैसे कि दूसरा सेंटेंस अगर इसी में से लिया जाए नेक्स्ट, तो राम स्कूल जा चुका है। ठीक है, राम स्कूल जा चुका है। तो ये देखिए यहाँ जा चुका है। आगे देखिए राम स्कूल गया था, गया था मतलब कार्य हो चुका, गया था जा चुका है मतलब कार्य हो चुका है। या नेक्स्ट देखा जाए कि राम स्कूल जाएगा, राम स्कूल जाएगा। तो इन तीनों अगर वाक्यों में देखा जाए, एक वाक्य में क्या हुआ, क्या था कि राम स्कूल जा रहा है, एक में राम स्कूल जा रहा है, एक में राम स्कूल जाएगा, एक राम स्कूल गया था। तो तीन वाक्य देखिए, तीनों का तीनों वाक्य अलग अलग दिख रहे होंगे। जिस वाक्य में राम स्कूल जा रहा है, तो राम स्कूल जा रहा मतलब वो कार्य प्रगति पर है, कार्य चल रहा है, वर्तमान समय में कार्य हो रहा है। और जिसमें वर्तमान समय में कार्य होता है उसे हम कहते हैं वर्तमान काल। अर्थात काल के तीन तीन भाग होते हैं, काल तीन प्रकार के होते हैं, जिसमें से पहला हमारा होता है वर्तमान काल। और वर्तमान काल किसे कहते हैं? जो कार्य प्रगति पर है, जो कार्य चल रहा है। जैसे राम स्कूल जा रहा है, मतलब राम जो है स्कूल जाने का कार्य कर रहा है, तो हमारा वर्तमान काल हो जाएगा। आगे देखिए नेक्स्ट दूसरा हमारा है भूतकाल। तो भूतकाल किसे कहते हैं? जैसे राम स्कूल गया था, तो गया था कार्य हो चुका था, वहां पर हो जाएगा भूतकाल। और भविष्यत काल या भविष्य काल, राम स्कूल जाएगा, आने वाले समय में जाएगा, अभी कभी गया नहीं है, ये हमारा हो जाएगा भविष्यत काल। तो ये हमारा दोस्तों भूतकाल, भविष्य सॉरी वर्तमान काल, भूतकाल, भविष्य काल पूरा हो गया। अब देखिए एक एक काल के हमारे कई भाग होते हैं, जैसे कि वर्तमान काल के पांच भाग होते हैं, उसी प्रकार से भूतकाल के छह भाग होते हैं, और भविष्य काल के आपके दोस्तों सॉरी दोस्तों भविष्य काल के कितने होते हैं आप आपके तीन भाग होते हैं। देखिए देखिए वर्तमान काल के कितने प्रकार होते हैं? पांच प्रकार के वर्तमान काल होते हैं, और छह प्रकार के आपका भूतकाल होते हैं, तीन प्रकार के आपके भविष्य काल होते हैं। तो अब हम आगे एक एक करके समझेंगे। देखिए इसमें पांचों प्रकार आपको यहाँ पर दिया गया है। वर्तमान काल, सामान्य वर्तमान काल, तात्कालिक वर्तमान या अपूर्ण वर्तमान काल, नेक्स्ट पूर्ण वर्तमान काल और संदिग्ध वर्तमान काल, संभाव्य वर्तमान काल। उसी प्रकार से हमारा क्या होता है, भूतकाल होता है। सब इसमें सब सब सेम होता है। भूतकाल में एक और आ जाता है हेतु हेतु मद भूतकाल। इसमें ये पांचों आपके रहेगा, लेकिन इसमें एक और आके ऐड हो जाएगा हेतु हेतु मद भूतकाल। और इसके बाद भविष्य काल में आपका टोटल तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन सा? सामान्य भविष्यत काल, सामा, सामान्य भविष्यत काल, संभाव्य भविष्य काल, हेतु हेतु मद भविष्य काल। ये आपके तीन प्रकार होते हैं। तो अब हम एक एक करके समझेंगे और सीखेंगे कि हमारा वर्तमान काल में क्या क्या होता है और उसके कितने प्रकार के बारे में अच्छे से समझेंगे, जो पांचों प्रकार उसके होते हैं। तो चलिए अभी देखिए हम आपको वर्तमान काल बता चुके हैं। वर्तमान काल का मतलब क्या होता था कि ऐसी क्रिया का क्रिया का वह रूप जिसमें पता चले कि कार्य वर्तमान में हो रहा है। तो अभी हम बताए थे कि राम स्कूल क्या है, जा रहा है, बताए थे ना आपको, जा रहा रहा है। तो यहाँ देखिए जा रहा है, देखिए यहाँ लिख रहा है ना, तो राम स्कूल जाने का कार्य कर रहा है, मतलब कार्य चल रहा है। तो जिसमें पता चले कि वर्तमान में कार्य चल रहा है उसको हम वर्तमान काल कहते हैं। और वर्तमान काल के कितने भाग होते हैं? पांच भाग होते हैं, आपको बता चुके हैं।
अब पांचों भाग का एक एक करके हम पढ़ेंगे उसको। चलिए आगे देखते हैं हमारा। तो पहला होता है सामान्य वर्तमान काल। तो सामान्य वर्तमान काल में जिसमें कोई घटना होती है, कोई आदत होती है, कोई सार्वभौमिक सत्य होता है, इस प्रकार की कोई घटनाएं आती हैं, वो हमारा क्या होता है, सामान्य वर्तमान काल में कहलाता है। जैसे अगर यहाँ क्या हो जाएगा, बच्चा रोता है, तो बच्चा होगा तो वो रोएगा ही जरूर, वो इसकी हैबिट है। श्याम पत्र लिखना है, लिखता है, श्याम को घटना हो गई, श्याम कोई पत्र लिखता है। आगे देखिए और यहाँ से और बनते हैं, जैसे सूर्य पूर्व में उगता है, क्या सूर्य पूर्व में उगता है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा सार्वभौमिक सत्य हो जाएगा। कोई घटना होगा, सार्वभौमिक सत्य होगा या आदत होगी, ये सभी हमारे आ जाएंगे सामान्य वर्तमान काल में। मतलब जिससे सामान्य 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 कोई कार्य की जानकारी होती है, जैसे सामान्य कार्य की जानकारी होती है, जो सामान्य कार्य चल रहा होता है वही हमारा वर्तमान काल होता है। जैसे बच्चा रोता है, श्याम पत्र लिखता है। नेक्स्ट अब हम देखेंगे आगे, नेक्स्ट हमारा होता है तात्कालिक वर्तमान काल। अब देखिए तात्कालिक वर्तमान काल किसे कहते हैं। अब तात्कालिक मतलब तत्काल, और तत्काल का मतलब होता है, देखिए अभी जैसे हम क्या कर रहे हैं, तत्काल अभी देखा जाए तो अभी हम क्या कर रहे हैं, आप लोगों को पढ़ा रहे हैं, तो मेरा कार्य पूरा नहीं हुआ है, अपूर्ण चल रहा है, तो तात्कालिक वर्तमान काल को अपूर्ण वर्तमान काल भी कहते हैं। जैसे बच्चा रो रहा है, देखिए यहाँ बच्चा क्या है, रो रहा है, अभी रो करके उसका कंप्लीट नहीं हुआ, अभी रो, रो रहा मतलब वर्क चल रहा है। नेक्स्ट देखिए श्याम पत्र लिख रहा है, तो यही हमारा हो जाएगा कि जिसमें कार्य कंप्लीट नहीं होगा वह वह हमारा कौन सा काल होगा, वह हमारा होगा तत्कालिक या अपूर्ण वर्तमान काल होगा। देखिए यहाँ पर थोड़ा सा आप लोग ध्यान दीजिएगा, सामान्य वर्तमान काल में, सामान्य वर्तमान काल में ये लास्ट में अगर आप थोड़ा सा हिंट लेना चाहेंगे, ता है, ती है, ते हैं, तो हैं, ये सभी आ जाते हैं। इसके अलावा तात्कालिक या अपूर्ण वर्तमान काल में, जिसको कहते हैं दोस्तों इंग्लिश में कहते हैं कंटिन्यूअस टेंस। कंटिन्यूअस टेंस अगर आप पढ़े होंगे तो जानते हैं, उसमें क्या है, रहा है, रहा है, रही है, रही है, रहे हैं, ये सभी आ जाता है यहाँ तात्कालिक अपूर्ण वर्तमान काल में। यहाँ से भी अगर आप चाहेंगे तो हिंट से कर सकते हैं क्वेश्चन को। चलिए आगे नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट हमारा है कि पूर्ण वर्तमान काल। पूर्ण वर्तमान काल किसे कहते हैं? अब देखिए वर्तमान काल में ये कार्य पूर्ण पूर्ण हो चुका था, मतलब कार्य जैसे पूर्ण होने में थोड़ा सा समय हुआ था। जैसे मैं पत्र लिख चुका हूँ, अभी जैसे आप आए उसके जस्ट पहले लिखे, लिख चुका हूँ। वह घर जा चुका है, वह घर जा चुका है, मतलब कार्य को पूरा होने बहुत ज़्यादा समय नहीं लगा हो, बहुत कम समय लगा हो, वहाँ हो जाएगा पूर्ण वर्तमान काल। तो जहां पर आपको मिल जाएगा चुका हूँ, चु, चुके हैं, ठीक चुको हैं, ये सभी आ जाएगा, तो वहां पर क्या हो जाएगा, पूर्ण वर्तमान काल हो जाएगा। नेक्स्ट आपका हो जाएगा संदिग्ध वर्तमान काल। संदिग्ध वर्तमान काल में जहां पर संदेह होता है, जहां पर किसी कार्य के होने का संदेह होता है कि संदेह है यह कार्य होगा, हुआ होगा या नहीं हुआ होगा, तो वहां पर क्या हो जाएगा हमारा वर्तमान काल। जैसे अब बच्चा रोता होगा, उसको डाउट हो जाएगा कि हाँ अब समय आ गया है, इस समय बच्चा रोता होगा, वो संदेह जारी हो जाएगा। अब देखिए श्याम इस समय पत्र लिखता होगा, वो संदेह हो रहा है, डाउट हो रहा है कि हाँ पत्र लिखता होगा, ये संदेह हो जाएगा। और संभाव्य, संभाव्य में संभावना व्यक्त किया जाता होगा कि श्याम पत्र लिखा हो, हो सकता है लिखा हो, हो सकता है ना लिखा हो। तो संदिग्ध और संभाव्य में, संभाव्य में संभावना व्यक्त करते हैं, लेकिन संदिग्ध में क्या होता है, संदेह हो आता है कि वह लिखा होगा, टाइम है लिखने का तो वो लिखा होगा, ये डेफिनेट है, ये मतलब संदिग्ध होता है, ये हमारा पॉजिटिव सेंटेंस होता है, ये संदिग्ध वाला होता है, ये पॉजिटिव होता है, और संभाव्य होता है, ये नेगेटिव सेंटेंस भी हो सकता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट हमारा है भूतकाल। भूतकाल देखते हैं, भूतकाल किसे कहते हैं, हम बता चुके हैं, क्रिया के जिस रूप में बीते हुए समय में कार्य संपन्न हुआ, मतलब जो कार्य बीत चुका हो जब उसके बारे में आप पढ़ेंगे तो वो हमारा भूतकाल होता है। इसके पहले दोस्तों अगर हम एक बार रिवीजन करें टोटल वर्तमान काल, तो वर्तमान काल के कितने भेद बताए हमने, पांच भेद बताए। पांच भेद, पांच भेद में पहला भेद हमारा है सामान्य वर्तमान काल, दूसरा हमारा है तात्कालिक या अपूर्ण वर्तमान काल, तीसरा हमारा है पूर्ण वर्तमान काल, चौथा हमारा है संदिग्ध वर्तमान काल, पांचवा हमारा क्या है संभाव्य वर्तमान काल। पांचों काल आपके क्लियर होना चाहिए। इसका पीडीएफ दोस्तों आपको Telegram चैनल पर मिल जाएगा, वहां पर जा करके आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। वहां से डाउनलोड कर करके एक बार रिवीजन जरूर कर लीजिएगा। एक बार रिवीजन आप लोग कर लेंगे तो ये पूरा हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाएगा। दोस्तों अगर आप लोग इसका नोट्स बनाते हैं, अगर जैसे जैसे मैं अभी बता रहा हूं तो उसका आप लोग नोट्स एक बार बना लें तो पूरा क्लियर हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा दोस्तों। लेकिन आप लोग बनाते तो है नहीं नोट्स, तो इसका पीडीएफ आप लोग जरूर जा करके डाउनलोड कर लीजिएगा। पीडीएफ डाउनलोड करके पीडीएफ का रिवीजन एक बार कर लीजिएगा, उसके बाद कभी नहीं दोस्तों आपको ये भूलेगा। चलिए अब हम लोग देखते हैं भूतकाल। तो भूतकाल में क्या होता है, कार्य हो चुका होता है, संपन्न हो चुका होता है। अब देखिए जैसे बच्चा जा चुका था, वह सो चुका था, खाना खा चुके थे, गए जा चुके थे, ये सभी जो हमारा होता है, मतलब जहां पर कार्य कंप्लीट हो जाता है वो हमारा क्या हो जाएगा, भूतकाल हो जाएगा। भूतकाल के छह भाग होते हैं, छह प्रकार के भूतकाल होते हैं। पहला देखिए सामान्य भूतकाल। तो सामान्य भूतकाल में जहां पर किसी कार्य के होने का बोध होता है, सामान्य समय में किसी कार्य का बोध, जहां पर बीते हुए समय में किसी कार्य का बोध होता है, जैसे बच्चा गया, मैंने पढ़ा, गाड़ी चली गई।
तो जहां पर ये सभी बोध होते हैं सामान्य, जहां पर बीते हुए समय में किसी कार्य का सामान्य कार्य का बोध होता है वह हमारा सामान्य भूतकाल होता है। नेक्स्ट आपका आ जाएगा आसन्न भूतकाल। आसन्न भूतकाल का मतलब कार्य होने में जैसे हुआ बहुत कम समय हुआ, जैसे कार्य के होने में मतलब क्रिया के जिस रूप में कार्य मतलब जैसे कार्य खत्म हुआ बहुत कम समय हुआ। जैसे बच्चा आया है तो बच्चा अभी अभी आया है, जस्ट आया है, ठीक है। कमल गया गया है, कमल अभी अभी गया है। तो जहां पर कार्य बहुत निकट में कंप्लीट हो रहा है वहां पर क्या हो जाएगा, आसन्न भूतकाल। तो दो हो गया, एक सामान्य भूतकाल जहां पर हमारा कोई कार्य सामान्य रूप से होता है, जैसे बच्चा गया, मैंने पढ़ा, गाड़ी चली गई, वह खेलने गया, ये सभी हमारा हो जाएगा सामान्य भूतकाल। आसन्न भूतकाल में जैसे हो जाएगा बच्चा आया है, वह गया है, वह अभी अभी आया है, अभी अभी आया तो भी हमारा आसन्न भूतकाल हो जाएगा। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट देखिए अपूर्ण भूतकाल। अपूर्ण भूतकाल का मतलब हो जाएगा कि ये कार्य हमारा भूतकाल में चल रहा था, कभी पास्ट में चल रहा था, लेकिन पूरा उरा नहीं हुआ है। जैसे कि बच्चा आ रहा था, जब देखे थे तो बच्चा आ रहा था, पहुंचा या नहीं पहुंचा पता नहीं है। बच्चा आ रहा था, श्याम पत्र लिख रहा था, वह गाना गा रहा था, गाना गाते हुए कहाँ गया कोई पता नहीं है। तो ये सभी क्रियाएं जो होती हैं ये हमारा हो जाएगा, क्या हो जाएगा, भूतकाल। किसमें भूतकाल में दोस्तों, अपूर्ण भूतकाल में। अब देखिए पूर्ण भूतकाल, आप देखिए अपूर्ण, आप वर्तमान काल पढ़े होंगे, अपूर्ण वर्तमान काल में भी क्या था, पूरा कार्य नहीं हो रहा था वहां पर, लेकिन रहे हैं, रहे रहे हैं, रहे हो आ रहा था, यहाँ पर ऐसे आ रहा, रहा था, रहे थे, यही सब आ जाएगा। तो आप अगर एक लिंक मिलाकर चलेंगे दोनों से, अपूर्ण वर्तमान काल, अपूर्ण भूतकाल, तो दोनों लगभग लगभग सेम सेम है, थोड़ा सा अंतर है। वहां रहे हैं यहाँ आ जाएगा, यहाँ पर रहे थे आ जाएगा, वहां रहा है यहाँ पर रहा था, बस थोड़ा सा अंतर हो जाएगा और आप आराम से कर ले जाएंगे। तो दोस्तों एक बार आप लोग जरूर रिवीजन कर लीजिएगा, इसका पीडीएफ अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा। चलिए आगे देख लीजिए, आपको पूर्ण अपूर्ण भूतकाल क्लियर हो गया। अब देख लेते ले, लेते हैं हमारा पूर्ण भूतकाल। तो पूर्ण भूतकाल क्या होता है कि ऐसा कार्य, ऐसा क्रिया कार्य जिसको कंप्लीट हुए कुछ समय लग गया है, मतलब बहुत समय हो गया। जैसे बच्चा आया था, बहुत पहले आया था, श्याम ने पत्र लिखा था, श्याम ने पत्र बहुत पहले लिखा था, तो बच्चा आया था, श्याम ने पत्र लिखा था, वह गया था, उसने खाना खाया था, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, पूर्ण भूतकाल हो जाएगा। अब नेक्स्ट देखिए संदिग्ध भूतकाल। संदिग्ध भूतकाल में क्या होता है, इसमें संदेह होता है। जैसे क्रिया के जिस रूप में भूतकाल, क्रिया के जिस रूप में भूतकाल का बोध हो किंतु संदेह हो, दोस्तों क्या हो, संदेह हो, वहां पर हमारा संदिग्ध भूतकाल होता है। जैसे बच्चा आया होगा, बच्चा क्या होगा, आया होगा, श्याम पत्र लिखा होगा, वह गया होगा, वह खाना खाया होगा, मतलब काम किया होगा, लेकिन पहले कब होगा, भूतकाल में, संदिग्ध संदेह भूतकाल में, ठीक। ये हमारा हो जाएगा संदिग्ध भूतकाल। नेक्स्ट बढ़ते हैं, अब हम देखते हैं आगे हमारा हो जाएगा हेतु हेतु मद भूतकाल। ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछ लिया जाता है। देखिए, क्रिया के जिस रूप से यह ज्ञात होता है कि एक क्रिया हुई नहीं और उसके कारण दूसरा भी काम नहीं हुआ। जैसे देखिए, इसमें क्या होता है, हेतु हेतु मतलब जैसे होता है कि <coughs> सॉरी दोस्तों, एक एक कार्य के ऊपर दूसरा कार्य डिपेंड होता है। जैसे यदि श्याम ने पत्र लिखा होता तो मैं अवश्य आता, अब श्याम पत्र ही नहीं लिखा, वो आया ही नहीं। यदि वर्षा हुई होती तो फसल अच्छी होती। तो भैया एक कार्य के ऊपर दूसरा कार्य डिपेंड होता है, किसमें, हेतु हेतु मद भूतकाल में। अब हम एक बार भूतकाल को दोबारा रिपीट, रिपीट करेंगे दोस्तों, एक बार और रिपीट कर लीजिए, आपको पूरा पूरा क्लियर हो जाएगा। देखिए, पहला हमारा होता है सामान्य भूतकाल। सामान्य भूतकाल में कोई सामान्य सी घटना होती है, जैसे बच्चा गया, मैंने पढ़ा, गाड़ी चली गई। नेक्स्ट हो जाएगा आसन्न भूतकाल में अभी अभी कार्य कंप्लीट हुआ है, जस्ट एकदम पास में, जैसे बच्चा आया था, कमल गया था। नेक्स्ट अपूर्ण भूतकाल। अपूर्ण भूतकाल में कार्य भूतकाल में चल रहा था लेकिन पूरा नहीं हुआ था, जैसे बच्चा आ रहा था, श्याम पत्र लिख रहा था। इसके बाद पूर्ण भूतकाल में बच्चा आया था, श्याम ने पत्र लिखा था, वो कार्य पूरे हुए काफी समय बीत जाता है। और संदिग्ध भूतकाल में क्या होता है, संदेह होता है, जैसे बच्चा आया था, श्याम ने पत्र, सॉरी दोस्तों, बच्चा आया होगा, श्याम ने पत्र लिखा होगा, यह संदिग्ध भूतकाल होता है। और लास्ट आता है हेतु हेतु मद भूतकाल। इसमें एक कार्य के ऊपर दूसरा कार्य डिपेंड होता है, पहला कार्य नहीं होता है तो दूसरा भी कार्य नहीं होता है। जैसे यदि श्याम ने पत्र लिखा होता तो मैं अवश्य आता, यदि वर्षा हुई होती तो फसल अच्छी होती। यह आपका हो जाएगा हेतु हेतु मद भूतकाल। अब हम लोग बढ़ेंगे नेक्स्ट आपका भविष्य काल में या भविष्य काल में। अब भविष्य काल मतलब कि जो कार्य अभी हुआ नहीं है, होने वाला है, आने वाले समय में होने वाला है, भविष्य में होगा, वही हमारा भविष्य काल कहलाता है। जैसे कि श्याम पत्र लिखेगा, शायद मैं पास हो जाऊं, शायद वो लगा रहा, पास नहीं वो भी हुआ, अभी पत्र श्याम ने लिखा नहीं, आने वाले समय में लिखेगा। ठीक, आगे देखिए, अब देख लेते हैं भविष्य काल के कितने प्रकार होते हैं। तीन प्रकार हम आपको बता चुके हैं। सामान्य भविष्य काल में सामान्य सी घटनाएं होती हैं, जैसे कि श्याम पत्र लिखेगा, श्याम क्या करेगा, पत्र लिखेगा, हम घूमने जाएंगे। तो जिसमें सामान्य घटनाएं होंगी, सामान्य सामान्य का बोध होगा, वो सामान्य भविष्य काल होगा। जैसे श्याम पत्र लिखेगा, हम घूमने जाएंगे, वह कल स्कूल जाएगा, वह आज आएगा, ये सभी क्या हो जाएंगे, सामान्य भविष्य काल हो जाएंगे। नेक्स्ट हम लोग बढ़ेंगे, नेक्स्ट बढ़ेंगे संभाव्य भविष्य काल। संभाव्य भविष्य काल का मतलब हो जाएगा जहां पर संभावना व्यक्त किया जाता हो भविष्य में कार्य होने की। जैसे शायद वह आज आ जाए, शायद आए, क्लियर नहीं लग रहा, शायद आए, आ भी सकता है नहीं भी आ सकता है। शायद मेरी नौकरी लग जाए, नौकरी लग, लग भी सकती है नहीं भी लग सकती है। शायद वह कभी ना मिले, शायद वह कभी ना मिले, मिल भी सकता है नहीं भी मिल सकता है। तो जहां पर संभावना व्यक्त किया जाता है, शायद वह आज आए, शायद मेरी नौकरी लग जाए, शायद वह कभी ना आए, वहां पर क्या होता है, संभाव्य भविष्य काल होता है। नेक्स्ट और लास्ट हमारा है हेतु हेतु मद भूत सॉरी भविष्य काल। तो हेतु हेतु मद भविष्य काल क्या होता है, एक क्रिया इसमें के एक क्रिया के ऊपर दूसरी क्रिया निर्भर होती है। जैसे देखो एग्जाम्पल बहुत मजा आएगा, इसमें क्या रहता है कि तुम कुर्सी छोड़ो तो मैं बैठूं, भैया कुर्सी छोड़ो तो मैं बैठूं, अगर बच्चे आते तो उनको पढ़ाते, आए ही नहीं तो क्या पढ़ाएंगे, जो कमाएगा सो खाएगा, जैसा करोगे वैसा पाओगे। तो ये आपका होता है दोस्तों हेतु हेतु मद भविष्य काल। तो भविष्य काल के आपके तीन प्रकार हो गए, हमारा सामान्य भविष्य काल, संभाव्य भविष्य काल, हेतु हेतु मद भविष्य काल। तो अब दोस्तों इसका पीडीएफ आपको हम Telegram चैनल पर सेंड कर देंगे, वहां से एक बार और रिवीजन कर लीजिएगा, आपको पूरा क्लियर हो जाएगा दोस्तों। अभी आपको लगभग लगभग पूरा क्लियर हो गया होगा उम्मीद है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, वंदे मातरम।